प्यारे बच्चों नमस्कार, ज्ञान सिंधु कोचिंग क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। कक्षा 10 के विद्यार्थियों, आपका इस वर्ष जो है वो नया NCERT syllabus English class tenth का लगा हुआ है, ठीक है। तो आपको पढ़ना है इंग्लिश क्लास टेंथ का नया सिलेबस, यानी कि आप आराम से हमारे साथ रहिए, हम आपकी समस्याओं का हल करेंगे। मैं आपको सारे पाठों के प्रश्नोत्तर करवा दूंगा जो जो आने हैं, ठीक है। वो चाहे बहुविकल्पी हो, चाहे पैसेज पर based, based on comprehensive passage हो या कोई भी हो, ऑब्जेक्टिव वगैरह सब करवा देंगे। चलिए, आज प्लेलिस्ट मैंने बना दी है आपके न्यू ईयर के लिए, इस सेशन के लिए, तो आप प्लेलिस्ट देखिए आराम से। मैं आपको ऐसे पढ़ाऊंगा कि आपके प्रश्न बहुत अच्छे से समझ में आएंगे इसके, ठीक है, प्रश्नोत्तर। चलिए, तो ये वाले जो हम प्रश्नोत्तर लेकर के आए हैं, तो ये वाले जो क्वेश्चन आंसर हैं ये आपके जो बुक में है, यानी जो आप टेक्स्ट बुक पढ़ते हैं वहाँ उसके जो एक्सरसाइजेज में दिए हुए हैं वो वाले हैं, यहीं से बनते हैं आपके एग्जाम में क्वेश्चंस, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि who does Lencho have complete faith in, which sentences in the story tell you this. यानी कि मैं आपको इसकी हिंदी भी बता दूं ताकि आपको ज्यादा समझ में आए। Who does Lencho have complete faith in, यानी लेंचो का पूर्ण विश्वास किसमें था। Who does Lencho have complete faith in, यानी फेथ माने होता है विश्वास, कंप्लीट फेथ, कंप्लीट फेथ मतलब पूर्ण विश्वास। तो लेंचो का पूर्ण विश्वास किसमें था। और फिर है व्हिच सेंटेंसेस, ऐसे कौन से वाक्य हैं जो इन द स्टोरीज, कहानी में, टेल यू दिस, जो तुमको यह बताते हैं, यानी कहानी में ऐसे कौन से वाक्य हैं जो इसके बारे में आपको बताते हैं। तो आप उत्तर दीजिएगा, क्या उत्तर दीजिएगा, Lencho had complete faith in God, Lencho ने ईश्वर पर पूरा विश्वास किया। The sentences which, the sentences which, which यहाँ पे आप सी एच लिख लीजिए, यार मैं थोड़ा सा यहाँ पे गलत हो गया लिखने में। व्हिच सो, ये व्हिच लिखना, ठीक है, व्हिच लिखना, विच, विच, विच नहीं है ना, यहाँ पे व्हिच है। व्हिच शो दिस आर, यानी कि वाक्य ये दिखाते हैं कि, the sentences which show this are, sentences जो दिखाते हैं गॉड ही रोट, गॉड यानी भगवान, ही रोट उसने लिखा, if you don't help me, यदि आप मेरी हेल्प नहीं करेंगे, मेरी मदद नहीं करते हैं, my family and I will go hungry this year, तो इस वर्ष मैं और हमारा पूरा परिवार भूखा रहेगा, ठीक है। तो ये वाला आप आंसर लिख दीजिए। दूसरा प्रश्न देखिएगा, why does the post master send money to Lencho, why does he sign the letters God, यानी कि पोस्ट मास्टर लेंचो को पैसा क्यों भेजा। The post master, why does the post master send money to Lencho, post master ने लेंचो को पैसा क्यों भेजा? और why does he sign the letter God, और क्यों उसने उस पत्र में भगवान के हस्ताक्षर किए? ठीक है, तो आप उत्तर दीजिएगा कि the post master send money to Lencho. Post master ने धन भेजा किसको? लेंचो को, सो that इसलिए कि his faith in God remains alive and firm because, यानी पोस्ट मास्टर ने उसको पैसे इसलिए भेजे ताकि भगवान पर उसका विश्वास बना रहे, और वो उससे इससे पूरी तरह बहुत ज़्यादा प्रभावित हुआ। Because he was completely moved by it, यानी because मतलब क्योंकि वो इससे कंप्लीटली मूव्ड बाई it. देखिए भैया, इसकी अगर पीडीएफ चाहिए तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया, वहां से आप डाउनलोड कर लीजिए। ठीक है, क्योंकि क्या था, क्योंकि वो इससे पूरी तरह लेंचो से प्रभावित हुआ था। When post master reads the letter of Lencho to God he become serious, यानी जब पोस्ट मास्टर ने भगवान को भगवान को दिया गया लेंचो का पत्र पढ़ा तो क्या हो गया, बिकम सीरियस, वो बहुत गंभीर हो गया। एंड डिसाइड्स, और निर्णय लिया टू आंसर, उत्तर देने का, दी लेटर माने पत्र का, and to maintain the faith of Lencho in God, और, और उसने क्या फैसला किया कि लेंचो का भगवान में विश्वास बनाए रखने के लिए वो क्या करेगा कि he collects money with the help of his employees, वो अपने एम्प्लॉय जो हैं, यानी जो अपने एम्प्लॉय मतलब कर्मचारी जो हैं, तो उनसे क्या करेगा, कलेक्ट मनी, वो अपने पैसे इकट्ठा करेगा हेल्प ऑफ हिज, उसकी मदद के लिए। And friends and signs the letter God, यानी फ्रेंड्स से अपने पैसे इकट्ठा करेगा और भगवान अक्षर का हस्ताक्षर कर देगा। ठीक है, भगवान के नाम का हस्ताक्षर कर देगा। समझ गए। आगे देखिए तीसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है। तीसरा क्वेश्चन है, देखिए टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर भी हम पीडीएफ दे देते हैं। ठीक है, और इसके बाद हम आपको जो टाइप मैटर मैंने खुद ही टाइप किया है वो क्वेश्चन आंसर करवा देंगे और कॉम्प्रिहेंशन पैसेज करवा देंगे। इसके बाद आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस और लॉन्ग क्वेश्चंस करवा देंगे, यानी तीन चार पार्ट में आपको वीडियोस मिलेंगे। ये नहीं कि मैं एक ही वीडियो में सब कुछ दे दूंगा, बहुत ज़्यादा मटेरियल होता है एक चैप्टर का। तो ये एक तो एनसीईआरटी का है ना, तो दिक्कत इस बात की है यहाँ पर कि आपको इसमें थोड़ा सा लंबा मैटर पढ़ना पड़ेगा। चीज़ें बहुत ही छोटी-छोटी आती हैं बहुत, लेकिन मैटर ज़्यादा लंबा पढ़ना पड़ता है। पेपर आपका ये बहुत सरल होता है इसका। ठीक है, तो did Lencho try to find out who had sent the money to him, why, why not, यानी कि क्या लेंचो ने ये पता करने का प्रयास किया कि पैसा किसने भेजा, क्यों भेजा और क्यों नहीं भेजा। ठीक है, तो क्यों और क्यों नहीं, तो नो, आप, आप क्या लिखेंगे कि यहां पे प्रश्न पूछा जा रहा है क्या लेंचो ने ये पता लगाने का प्रयास किया कि पैसा किसने भेजा, और यदि हाँ तो क्यों, अगर नहीं तो क्यों नहीं।
तो नो, नहीं, आप आंसर देंगे नहीं। Lencho did not try to find out that who had sent money. Lencho ने ये कोशिश नहीं की कि किसने उसे पैसे भेजे हैं, ठीक है, because क्योंकि he never suspected the presence of God. क्योंकि क्या था, क्या था वो, ये कभी वो क्या करता है, मतलब <clears throat> उसने पता लगाने की कोशिश नहीं किया कि उसको पैसे किसने भेजे हैं, क्योंकि उसे कभी कभी भी भगवान की उपस्थिति पर संदेह नहीं था, ठीक है। He never suspected the presence of God, भगवान की उपस्थिति पर उसको तनिक भी संदेह नहीं था। And had complete faith in God, और उसको ईश्वर पर पूर्ण विश्वास था, कंप्लीट फेथ था। He could not even imagine, वो कभी सोच भी नहीं सकता था कि it could be someone else other than God who would send him the money. वो कभी सोच नहीं सकता था कि ये ईश्वर के अलावा कोई भी ऐसा व्यक्ति हो सकता जो उसको पैसा भेजेगा। सो ही स्ट्रांगली बिलीव्ड, इसलिए उसने दृढ़ता से मान लिया दैट गॉड की गॉड ने हैड सेंट मनी, गॉड ने पैसा भेजा है, भगवान ने पैसा भेजा है, टू हिम मने उसको, for his help in his problem, उसकी समस्या के समाधान के लिए। चौथा प्रश्न देखिए, हु डज लेंचो, बहुत अच्छा प्रश्न है, विचार पर आधारित ये प्रश्न है। आ, आप देखिएगा, who does Lencho think has taken the rest of the money. Lencho के अनुसार बचा हुआ पैसा किसने लिया? Who does, who does Lencho think has taken the rest of the money, यानी बचा हुआ, रेस्ट माने बचा हुआ पैसा किसने लिया, लेंचो ने क्या सोचा, मतलब लेंचो के अनुसार बचा हुआ पैसा किसने लिया होगा। What is the irony in the situation, what is the irony, और आयरनी का मतलब होता है व्यंग्यात्मकता। इस परिस्थिति में व्यंग्यात्मकता क्या है, व्हाट इज द आयरनी, इसमें व्यंग्यात्मकता क्या है, ठीक है, हंसने की बात क्या है। रिमेंबर, और याद रखें, रिमेंबर याद रखें दैट की the irony of a situation is unexpected aspect of it, यानी याद करें, रखें, करें कि परिस्थितियों का व्यंग्य इस कहानी का अप्रत्याशित भाग है, ठीक है, यानी उसकी आशा नहीं की, व्यंग्य की आशा नहीं की गई, इसमें व्यंग्य की दृष्टि से ये कहानी नहीं लिखी गई है। An ironic situation is strange और amusing because it is the opposite of, of what is expected, यानी कि, अ, व्यंग्यात्मक परिस्थिति अजीब और मनोरंजक है क्योंकि जो प्रत्याशित है उसका विपरीत होता है, यानी बि-, बिल्कुल प्रत्याशा के विपरीत है, आशा नहीं की गई थी कि ऐसा व्यंग्य भी इसमें निहित होगा। तो आपको ये बताना है कि लेंचो के अनुसार बचा हुआ पैसा किसने लिया। इस परिस्थिति में थोड़ा सा व्यंग्यात्मकता, यहाँ पर हंसी की बात आ गई है, तो वो हंसी की बात आपको बतानी है।
तो आप देखिए, Lencho thinks that, Lencho thinks that, Lencho, Lencho को लगता है या लेंचो ने विचार किया दैट की द पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉइज, जो डाक कर्मचारी हैं, have taken the rest of money, उन्होंने बचा हुआ पैसा ले लिया है। विकास क्योंकि he had demanded a hundred pesos, क्योंकि उसने सौ पैसे मांगे थे फ्रॉम गॉड, भगवान से, बट ही गॉड ओनली सत्तर, सेवेंटी पैसे, लेकिन उसको सत्तर पैसे ही प्राप्त हुए इन द लेटर, पत्र में। And he believe believes that the God can not make such a mistake, और उसको पूर्ण विश्वास था कि भगवान ऐसा मिस्टेक कर नहीं सकता है। So he assumes that they have stolen the money, इसलिए उसने क्या किया, क्या किया मतलब, इसलिए वो मानता है कि पोस्ट ऑफिस वाले पैसे चुरा लिए हैं। The irony here is, irony मतलब विडंबना या फिर, अ, व्यंग्यात्मकता ये है कि लेंचो सस्पेक्ट दोज, कि लेंचो सस्पेक्ट दोज, लेंचो ने सस्पेक्ट दोज उन पर संदेह किया, people who helped him in his problem to maintain his faith in God, यानी लेंचो ने उस पर, अ, उन पर शंका किया जिन लोगों ने इस उसकी समस्या में, समस्या में लेंचो की मदद करनी चाहिए और उसके भगवान के विश्वास को बरकरार रखना चाहा, उस पर उसने विश्वास, उस पर उसने क्या किया, उस, उस पर उसने शक, शक किया, शंका की। यही विडंबना है, यही आयरनी है। ठीक है, पांचवा और अंतिम प्रश्न, नहीं अंतिम नहीं, छह, छह प्रश्न आपके हैं। <coughs> तो are there people like Lencho in the real world, क्या वास्तविक संसार में, क्या वास्तविक संसार में लेंचो जैसे लोग मिलते हैं? Are there people like Lencho in the real world, क्या इस वास्तविक संसार में, सच्चे संसार में, सचमुच के संसार में, संसार में जो है लेंचो जैसे क्या लोग मिलते हैं? What kind of a person would you say he is, यानी वो किस प्रकार का व्यक्ति है आपके अनुसार? प्रश्न का उत्तर देने के लिए you may, uh, select appropriate words from the box to answer the questions. आप जो है उत्तर देने के लिए निम्नलिखित एक बॉक्स दिया हुआ है, तो उसमें सटीक शब्दों का चयन कर लो। तो greedy, naive, stupid, ungrateful, selfish, chemical, comical और ये क्या है, अनक्वेश्चनिंग। ठीक है, हाँ, तो अब आप इनके इतने वर्ड लेकर के आप उत्तर दीजिएगा। तो it is next to impossible to find a person like Lencho in the real world. Lencho जैसा व्यक्ति इस संसार में खोजना असंभव है, क्योंकि Lencho as he is an unquestioning, क्योंकि ये निर्विवाद है, अनक्वेश्चनिंग है, इसमें कोई, अ, प्रश्न की बात नहीं है, यानी अनक्वेश्चनिंग, ये निर्विवाद है कि and naive kind of person, यानी वो एक काइंड मतलब दयालु यानी भोले किस्म का व्यक्ति है। ही इज नॉट स्टपिड, वो मूर्ख नहीं है। If he does not know that who has sent him money और how a letter get reach to God. वो मूर्ख नहीं है, लेकिन वो नहीं जानता है कि उसने पैसा भेजा है या कोई पत्र बिना किसी पते के भगवान तक कैसे पहुँचा है, वो ये नहीं जानता, लेकिन वो भैया मूर्ख नहीं है। बस सीधी सी बात है, विदाउट एनी एड्रेस, यानी किसी पते के बिना पत्र कैसे पहुंचेगा। It is his faith in faith in God, वो जानता है, वो उसका ये ईश्वर में विश्वास है। In real world people are selfish, वास्तविक संसार में लोग क्या हैं, सेल्फिश हैं, स्वार्थी हैं, एंड ग्रीडी और लालची हैं। On the other hand, on the other hand और दूसरी ओर Lencho is totally lovable and different, और दूसरी तरह, दूसरी तरफ से, दूसरी तरफ से एक लेंचो जो है वो पूरी तरह से प्यारा है, लवेबल है और डिफरेंट यानी भिन्न है, अलग है। ठीक है, आगे देखिए अंतिम प्रश्न देखिएगा कि there are two kinds of conflict in the story between humans and nature and between humans themselves, how are these conflicts illustrated. यानी कहने का तात्पर्य यह है कि कहानी में दो प्रकार का संघर्ष है। There are two kinds of conflict. Conflict माने होता है संघर्ष। तो इस कहानी में दो प्रकार का संघर्ष है, एक बिटवीन ह्यूमंस एंड नेचर, एक मानव और प्रकृति के साथ, एंड बिटवीन ह्यूमंस देमसेल्फ, और एक मानव के मध्य में आपस में, देमसेल्फ मतलब आपस में। How are their conflicts illustrated, दो ये दोनों संघर्ष किस प्रकार से इलस्ट्रेटेड अर्थात वर्णित किए गए हैं। तो आप देखिएगा conflict between humans and nature is illustrated, मनुष्य और प्रकृति के बीच में संघर्ष की व्याख्या, ठीक है, तो conflict between humans and nature, मनुष्य और प्रकृति के बीच संघर्ष की इज इलस्ट्रेटेड बाय द वर्णित मतलब व्याख्या by the destruction of Lencho's crop by hail storms, ठीक है, hail storm at the time when he was expecting a good rain to have good harvest, as that was the only hope he had, so he had for his earnings. कहने का मतलब ये है कि उस समय ओलावृष्टि द्वारा लेंचो के फसल के नष्ट होने से होती है इस संघर्ष की शुरुआत, जब वो अच्छी बारिश की उम्मीद कर रहा था, क्योंकि वो उसकी कमाई का एकमात्र क्या थी, उम्मीद थी। He worked very hard to feed his family, यानी वो अपने परिवार का भरण पोषण करने के लिए बहुत कठिन परिश्रम करता था। बट नेचर, लेकिन प्रकृति ने turned violent and destroyed everything, लेकिन प्रकृति ने प्रकृति कैसी हो गई? हिंसक हो गई, वायोलेंट हो गई एंड सब कुछ डिस्ट्रॉयड, यानी एवरीथिंग डिस्ट्रॉयड, सब कुछ नष्ट कर दिया। Conflict between humans and humans, मनुष्य और मनुष्य के बीच के संघर्ष का चित्रण is illustrated by the lack of faith shown by Lencho in Postmaster when Lencho demanded money from God and Postmaster and his friend sent money to Lencho without even knowing him. यानी कि अब यहाँ पर आप मनुष्य और मनुष्य, मनुष्य और मनुष्य के बीच संघर्ष का चित्रण एक पोस्ट मास्टर में लेंचो द्वारा दिए गए, दिखाए गए विश्वास की कमी से होता है। जब लेंचो ने भगवान से पैसों की मांग की और पोस्ट मास्टर उसके दोस्तों ने भी उसे जाने बिना लेंचो को पैसे भेजे, और जबकि लेंचो ने उन्हें कुछ राशि लेने के लिए दोषी ठहराया था, है ना, तो उनको क्या कहा था, बदमाशों का झुंड वगैरह कहा था। ठीक है, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद है आज जुड़ने के लिए। और ये आपको पीडीएफ डाउनलोड करनी है भैया, तो आप जो है टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए या मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी है, उसके माध्यम से आप डाउनलोड कर लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं मैं आपको देता रहूँगा।